हेलो फ्रेंट्स आज हम गाजर मूली का चार बना रहे हैं तो मैंने एक गाजर और एक मूली ली है और इसको काट कर जो है पंखे की हवा में मैंने दो तीन घंटे के लिए सुखा दिया था या ओपर ओवर नाइट भी रख सकते हैं और ये हरी मिर्ची ली है पास साथ और उस मैं इसमें डाल दूँगी बहुती बढ़िया और इंस्टंट अचार बना रहे हूं इस समय मूली और गाजर का सीजन भी चल रहा है और अचार खराब ना हो इसके लिए बस सिर्फ एक ही ट्रिक आपको रखनी है कि गाजर और मूली का जो पानी है वो है ना सूप जाना चा एक चमच या देड़ चमच भरकर नमक डाल दिया है या कम या जादा आप कर सकते हैं काजर और मूली की कॉंटिटी भी बढ़ा सकते हैं गटा सकते हैं और ये जो है मैंने आधा चमच हल्दी पावडर डाल दिया है साथ ही में मैं इसमें हींग एट कर दूँगी पाच्छे से मिक्स कर देंगे और ये हमारा गाजर मूली का इंस्टंट अचार बनकर रेडी हो जाएगा बस इसको पाच्छे घंटे के लिए ऐसी रख दीजिए और हमारा इंस्टंट अचार बनकर रेडी हो जाएगा आप एने टाइम दाल चावल के साथ या पराठे के सा कभी भी खा सकते हैं और बस इसका सफाई और ध्यान सिर्फ इतना ही रखना है कि हमको जो है गाजर और मूली का पानी जो है सुखा लेना है आप चाहें तो सुबह के टाइम काट कर रख दीजिए और दिन में 12 एक बजे तक बना सकते हैं या 5-6 घंटे जो होता है न उतने में हमारा जो इसका मूली और जो गाजर है इसका पानी सूख जाए बस इतना ही रखना है या आप चाहें तो ओवर नाइट भी रख सकते हैं और ये गाजर मूली का इंस्टेंट अचार बनकर रेडी हो गया तो आपको मेरी रेसिपी के इस से लेगी